नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका IAS PCS ACADEMY में। और जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग विश्व के भूगोल को पढ़ रहे थे, तो आज हम उसी श्रृंखला में देखेंगे मृदा के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कोशिक केशिका या कैपिलरी सबसे अधिक प्रभावी प्रभावशाली होती है चिकनी मिट्टी में। मृदा संरक्षण वह प्रक्रम है जिसमें मृदा को नुकसान से सुरक्षित किया जाता है। आगे बढ़ेंगे। टेरा रोसा का प्रारूपिक विकास उस भूभाग में होता है जिसमें चूना पत्थर होता है। मृदा विलक्षण बड़ी समस्या है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन प्रदेशों में। हेलोफाइट्स अच्छी वृद्धि करते हैं क्षारीय मिट्टी में। मृदा में नाइट्रोजन की आपूर्ति होती है जंतुओं द्वारा यूरिया का उत्सर्जन एवं वनस्पति की मृत्यु द्वारा। चलिए और आगे बढ़ेंगे। भू संरक्षण की परिरेखा बंधन विधि का प्रयोग होता है पहाड़ी ढलान क्षेत्रों में। यहाँ पे देखिए कुछ लिखा है मिट्टी तथा जलवायु प्रदेश, तो इसको सूची एक से सूची दो को मिलाना है। पॉडजाल शीत समशीतोष्ण प्रदेशों में पाई जाती है। चर्नोजेम समशीतोष्ण शीत स्टेपी प्रदेश। आगे बढ़ेंगे। हम्म स्पॉडजॉल्स आर्द्र शीत समशीतोष्ण, लेटराइट उष्ण एवं आर्द्र। अभिकथन, केचुए खेती के लिए अच्छे नहीं हैं। तर्क या कारण, केचुए मिट्टी को महीन कणों में परिवर्तित कर इसे नरम बना देते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि केचुए तो आ, किसान के मित्र कहे जाते हैं, तो खेत ये जो लिखा है कि खेती के लिए अच्छे नहीं होते, तो ये कारण जो कथन है वो गलत है और कारण सही है। देख लेंगे कुछ जातियाँ, जनजातियाँ, प्रजातियाँ। खानाबदोश जनजाति के लोग सर्वाधिक पाए जाते हैं, तो कहाँ पाए जाते हैं? शुष्क क्षेत्रों में। ऋतु प्रवास शब्द उपयोग होता है जब मानव व उनके पशुओं का मौसमी स्थानांतरण घाटी से पर्वत की ओर व पर्वत से घाटी की ओर। ये आपके जितने भी पहाड़ी राज्य हैं इनमें ऋतु प्रवास अधिकतर चरवाहे लोग करते हैं। ये क्या करते हैं कि जब जाड़ा होता है तो पहाड़ों से नीचे आ जाते हैं प्लेन में, और जब गर्मी होती है तो प्लेन से पहाड़ों की ओर चले जाते हैं। इसी को ऋतु प्रवास कहते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे। हाँ, नवीनतम मानव समझा जाता है क्रोमैग्नन मानव को। पृथ्वी के तल पर प्रथम पक्षी का प्रादुर्भाव माना जाता है पंद्रह करोड़ वर्ष पूर्व। वह महाद्वीप जो मानव जाति का जन्मस्थल कहलाता है तो वह है अफ्रीका। आगे बढ़ेंगे। वह प्रजाति जिसके सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है काकेशियाई।
जिप्सी लोगों का मूल स्थान है भारत। अफ्रीका की मूलभूत जनजाति पिग्मी पाई जाती है कांगो घाटी में। पिग्मी पाए जाते हैं विषुवत रेखीय वनों में। पिग्मी, कज़ाक, मसाई एवं लैप्स में से घुमक्कड़ जनजाति नहीं है, तो कौन सी है? पिग्मी नहीं है। घरों के जो चार प्रतिरूप दिए हैं इनमें से वह प्रतिरूप जो पिग्मियों के घर का है, तो देखिए ए, बी, सी और डी। तो प्रतिरूप ए पिग्मी के घर का है, ये अपना घर जो है पेड़ों पर बनाते हैं। देखिए सीढ़ी लगी हुई है और उससे चढ़ के जाते हैं ये लोग। चलिए आगे बढ़ेंगे। जैविक समुदायों के अंतर्गत कुछ जातियां बड़ी संख्या में अन्य जातियों की समुदाय में बने रहने की क्षमता को निर्धारित करने में महत्वपूर्ण होती हैं। ऐसी जातियों को कहते हैं मूलाधार या कीस्टोन प्रजातियां। आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे है कुछ जातियां तथा देश। एस्किमो कनाडा एवं ग्रीनलैंड, मसाई केन्या, बद्दू सऊदी अरब, बुशमैन बोत्सवाना या कालाहारी का मरुस्थल, किर्गीज मध्य एशिया, एनू जापान। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है मित्रों, आप ज़रूर इसको रट लीजिएगा। चलिए ध्रुवीय क्षेत्रों के साधन और क्रियाकलाप, यहाँ सूची एक और सूची दो से मिलान करना है। कयाक शिकार हेतु सक्रिय नाव, इनपुट बर्फ का मकान, यूनियाक परिवहन हेतु नाव, स्लेज कुत्तों द्वारा खींची जाने वाली गाड़ी। सेमांग लोग जहाँ के घने उष्णकटिबंधीय वनों में रहते हैं वह है मलेशिया। फिर जनजाति तथा उसके सामने उसका देश है, तो Berber Morocco, Inuit Canada, Semang Malaysia, Vedda Sri Lanka. Zulu जनजाति का निवास स्थान है तो उनका निवास स्थान है दक्षिण अफ्रीका। क्षेत्र तथा जाति मध्य एशिया, आल्पाइन, स्कैंडिनेविया, नॉर्डिक। फिर यहाँ पर है सही सुमेल करना है जनजाति तथा उसके सामने क्षेत्र या देश। मसाई पूर्वी अफ्रीका, रेड इंडियंस उत्तरी America, Maori New Zealand, Mayas Guatemala. आगे बढ़ेंगे। वह देश जो भूतपूर्व सोवियत संघ का भाग था जिसमें कुर्दिश लोग रहते हैं तो वह है अर्मीनिया। इनुइट लोग पाए जाते हैं कनाडा, रूस एवं अलास्का से। जनजातियां एवं उनके अधिवास का सुमेल। जनजाति फुलानी पश्चिमी अफ्रीका, बंतु पूर्वी मध्य एवं दक्षिण अफ्रीका, मसाई पूर्व अफ्रीका, नूबा सूडान। वह देश जो लैप्स जनजाति के लिए प्रसिद्ध है स्कैंडिनेविया। स्कैंडिनेविया में ग्रीन, फिनलैंड, नॉर्वे, इस तरह के जो ऊपर देश हैं ये आते हैं। वह प्रदेश जो लैप्स जनजाति के लिए प्रसिद्ध है स्कैंडिनेविया। अच्छा, उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी संबंधित हैं तो मंगोलियाड प्रजाति से। देख लेंगे कुछ भाषाएं यहाँ पर हैं। एस्पेरांटो है विश्व भाषा के रूप में कार्य करने के लिए बनाई गई एक कृत्रिम भाषा। विश्व में सर्वाधिक व्यक्तियों द्वारा बोली जाने वाली भाषा है तो वह मंदारिन, यानी जो चीनी भाषा जिसको बोलते हैं। वह देश जिसकी राजभाषा स्पेनिश नहीं है, कांगो गणराज्य। सिंगापुर की प्रमुख भाषाओं में शामिल है मलया राष्ट्रीय, तमिल, अंग्रेजी, मंदारिन, चाइनीज़। तो ये थे कुछ वन लाइनर फैक्ट्स मित्रों, आशा है आप लोगों को पसंद आएंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।